प्रणाम बच्चों इस चित्र में बच्चे इशारों के द्वारा अपने मन की बात कह रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि अपने मन की बातों को कह कर या लिख कर प्रकट करना और दूसरे की मन की बातों को सुन कर या पढ़ कर समझना भाशा है संकेत भी एक तरीके से अपने मन की बात प्रकट करने का साधन है पर उसे भाशा नहीं माना जाता अतहां भाशा वह साधन है जिसके द्वारा हम दूसरे तक अपने विचारों को पहुचा सकते हैं और दूसरे के विचारों को समझ सकते हैं भाशा के दो रूप होते हैं, पहला रूप मौखिक रूप कहलाता है, इस रूप में हम भाशा बोल कर प्रकट करते हैं और सामने वाला हमारी बात सुन कर समझता है, जैसे हमारी वारता, रेडियो सुनना, इतियादी दूसरा रूप है लिखेत रूप, लिखेत रूप में एक व्यक्ति अपने मन की बात लिख कर प्रकट करता है और दूसरा व्यक्ति उस बात को पढ़ कर समझता है, जैसे हमारी पुस्तक, समाचार पत्र, इतियादी संसार में अनेक भाषाएं हैं, जैसे रूस में रूसी, जापान में जापानी, चीन में चीनी, फ्रांस में फ्रेंच, इंग्लैंड में अंग्रेजी इसी प्रकार हिंदुस्तान में भी कई भाषाएं हैं, जैसे हिंदी, पंजाबी, बांगला परन्तु क्या इन सभी को एक ही तरीके से लिखा जाता है? नहीं, विभिन भाशाओं को लिखने का तरीका अलग होता है और इसे बोलते हैं लिपी, किसी भी भाशा को लिखने की विधी लिपी कहलाती है आए देखते हैं कुछ भाशाएं और उनकी लिपियां हिंदी की देवनागरी, अंग्रेजी की रोमन, पंजाबी की गुर्मुखी, उर्दु की फार्सी, बंगाली की बांगला अब सोचने वाली बात यह है कि क्या भाशा को लिखने के लिए कुछ नियम होने चाहिएं? जी हाँ, होने चाहिएं और वो क्यूँ? वो हम यहाँ उधारन से समझते हैं, इन वाक्यों को पढ़ते हैं हिरन घास चर्ती है, लड़की अच्छा नाचता है, यह वाक्य सही नहीं है, यह वाक्य अशुद है हिरन पुलिंग है, हिरन के साथ आना चाहिए चर्ता, हिरन घास चर्ता है लड़की स्ट्रिलिंग है, लड़की के साथ आना चाहिए नाचती, लड़की अच्छा नाचती है भाशा के वहन नियम जो हमें शुद और अशुद में अंतर करने बताते हैं, उन्हें व्याक्रन कहा जाता है इस पाठ में आपने समझा भाशा क्या होती है, आपने समझे भाशा के दो रूप और आपने समझा भाशा लिखने की विधी, नियम जिसे कहते हैं व्याक्रन धन्यवाद